हलो फ्रेंड्स, अंजु के किचन घर में आपका एक बाट फिर से स्वागत है आज में अपने किचन के ही कुछे किसामानों से ही यह बहुत टेस्टी नास्ता बनाऊंगी और आज में बच्चों को भी लंच में यही नास्ता धूंगी ये नास्ता खाने में बहुत जादा ही टेस्टी होगा और इसमें ज़्यादा इंग्रिजिन की ज़र्वत नहीं है, ज़्यादा मेहनत की ज़र्वत नहीं है आप इसी जोर से बनाएगा और अपना कमेंट भी हमाई साथ सेयर करिएगा और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ने किया है तो आप इसे सब्सक्राइब कर लिजेगा और रेशीपी पसंद आने पर कमेंट जोर से करिएगा तो चलिए इस नास्ते को बनाना सुरू करते हैं नास्ते को बनाने के लिए हमने एक बाउल लिया है और एक कप सूजी में नाप के दे रही हूँ सूजी हमारी महीन वाली है अगर आपके पास मोटी वाली सूजी हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है आप उसे मिक्सी में महीन पीस के ले सकते हैं और आधा कप गेहों काटा ली हूँ और ये थोरा सा नमख थोरा चिली फ्लेक्स जाल कर सब को हमें मिला दिया है आप कप कटोरी किसी को भी अपना ना बना सकते हैं एक कप वाईल गरम पानी लिए हूँ और इसे हम थोरा सा फ्लेट से ढखकर देश्ट होने के छोड़ देंगे पैन गरम हो गया थो इससमें थोरा सा रिफाइन डाल दिये हूँ ज्यादा रिफाइन डालने की ज़ réussi नहीं है अब इसमें थोरा सा जीरा थोरा आजवाईं और थोरा काला जीरा और ये सफेद तिल हमने डाला है सफेद तिल डालने से इनास्ता देखने में बहुत ही सुन्दर लगता है अब इसमें एक हरा मिर्श काट के डाल दी हूँ चौप लहसुन डाल दी और थोड़ा करी पता डाल दी हूँ अब इसे हमने डाल दिया है और सारे मसाले में इसे अची तर से मिक्स कर लेंगे अब इसमें थोड़ा हमने नमक डाल दिया है और नमक डाल कर भी अची तर से मिक्स कर लेंगे ताकि सारा मसाला एक सार हो जाए और मसाला भी बहुत सुखा सुखा था तो थोड़ा साइस में प position को देख लेते हैं इसे चमभ से थोरा सा मिला लेंगे अभी तो यह थोरा सूखा सूखा लग रहा है इसमें लगता है सोखा सा और पानी डालने की जूरत परेगी इसमें थोरा सा हमने पानी डाल दिया है और इस फिर से मिलाएंगे इस नाज्टे को बनाने के लिए सुजी को महाँ से मिलाएंगे तो ज़्यादा अच्छा से मिलेगा अगर आपको सुखा लगे तो थोड़ा सा पानी और डाल दीजेगा और अगर गीला लगे तो थोड़ा सा आटा और मिक्स करके इसको तयार कर लिजेगा अब हम एक इस लड़ी तयार करेंगे इसके लिए हमने दो से तीन चम्मस के हूं काटा लिया है और इसमें नमक चिली फ्लेक्स और सफेद तील डाल कर और थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका एक गोल तयार करेंगे इस गोल में गांट नहीं पढ़नी चाहिए इसलिए थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर इसका बैटर तयार कर लेंगे बैटर तयार हो गया है तो इसमें थोड़ा सा कटा हुआ धन्यापता डाल देंगे और फिर से एक वान मिक्स कर लेंगे इस लड़ी बनके बिल्कुल तयार हो गई है इतना ही गाड़ा हमें चाहिए आप इस गोल को मैदा से भी बना सकते हैं हमने गेहों का आटा से बनाया है अब सुजी और गेहों के आटे से जो हमने ये आटा का टो तयार किया है इसे चेक कर लेते हैं ये सॉफ्ट शौफ बहुत अच्छा आटा लग चुका है अब इसके एक कॉर्सन को हम लेंगे और इसे अच्छी तरह से चिकना कर लेंसा है और ये थोड़ा सा हमने सुखा आटा लिया है सुखा आटा लेकर अब इसे बिलना है सुखा अठाल लगाकर बेलेंगे तो ये अच्छी तरह से बिल जाएगा और हमारा नास्ता बहुत अच्छा बनेगा आपको अगर ये नास्ता अच्छा लगे तो आप प्लीज हमें कमेंट करके जोड़ से बताइएगा और बेल के साथ आप सब्सक्राइब करिएगा ये नास्ता बनाना बहुत इजी है इसे आप पेपर बनाएंगे तो आपको बारवर बनाने कामन करेगा और इसमें जादा कुछ इंग्रीजेंट भी नहीं है इसे हमने सूची से बनाया और गेहों के आटे से बनाया उनने मैदा कवी बिल्कुल यूज नहीं किया है अब इसकी पटिया निकाल लेंगे ये जो मसाला हमने तयार किया था सब पर थोरे थोरी सी स्टफिंग इसकी रखेंगे सब एक स्टफिंग हमने रख दिया है अब एक एको roll कर लेंगे और इसके sides को थोड़ा सा बन कर देंगे और दवाते वे इसे हम अच्छी तर से बन कर देंगे और दोनों हतेलियों के बीच में इसे दवा कर चप्टा कर देंगे इसी तरह से हम सारा नास्ता को तयार कर लेंगे सारे नास्ते को हमने तयार कर लिया है बहुत अच्छे से ये तयार हो गया है अब ये इस लगी लेंगे इसे एक और फिर से चला लेंगे क्योंकि जब इसे छोड़ देते हैं तो ये नीचे बैड़ आता है जब भी नास्ता तियार करेंगे तो इसे एक और चलाना जोड़ी हो जाता है और तेल को हमने गरम होने पहले से ही रख दिया था तेल गरम हो गया है तो इसमे एक एक करके सारे नास्ते को डालेंगे थोड़ी दिर बाद इसे हम पलड देंगे जिससे ये golden fry हो जाएगा और crispy हो जाएगा तो ये खाने में नास्ता बहुत अच्छा लगेगा आप इसे बच्चों के लंच में भी दिजेगा वो बहुत सौक से खाएंगे कभी पिक्निक पेवी से आप ले जा सकते हैं अब ये सर्फ करने के लिए बिल्कुल तयार हो गया है देखें ये कितना अच्छा है इसे आप सौस या चट्नी किसी के भी साथ खाएए खाने में मज़ा आ जाएगा चलिए फिर मिलते हैं Thank you